हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए November 2024 की Love Tarot Reading. तो बहुत सारे लोगों का नीचे कमेंट सेक्शन पे सवाल होता है कि मैम क्या आप पर्सनल सेशन लेते हैं? यस ऑफ कोर्स, मैं पर्सनल सेशन लेती हूँ और पर्सनल सेशन में टैरो, एस्ट्रोलॉजी, काउंसलिंग, रेमेडीज़ सभी चीज़ें इंक्लूडेड होती हैं। और one on one session book करने के लिए आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस वीडियो के एंड में मेरी कॉन्टैक्ट डिटेल्स मिल जाएंगी। आपने उस नंबर पे सिर्फ व्हाट्सएप करना है और आपको डिटेल्स मिल जाएंगी और डिटेल्स को फॉलो करके आप one on one session book कर सकते हैं। तो ये है आप लोगों के लिए November 2024 की Love Tarot Reading. और इस रीडिंग में आप जानेंगे कि खासकर November मंथ में आपकी लव लाइफ से रिलेटेड चीज़ें कैसी रहेंगी, आपके Partner की क्या एनर्जीज़ होंगी, आपकी क्या एनर्जीज़ होंगी, कौन सी छोटी-छोटी सी बातें हैं जिनका ख्याल रख के आप November मंथ की एनर्जीज़ को बेहतर कर सकते हैं। तो चलिए जी November मंथ की रीडिंग शुरू करते हैं। चलिए Aries, आप लोगों के लिए देखिए कि November 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली November मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स मुझे दिख रहे हैं knight of pentacles and magnifier. और ये कार्ड्स कहते हैं कि कुछ टाइम से या फिर November स्टार्टिंग में आपने एक पॉज लिया हुआ है। और देखिए इस पॉज लेने के लिए सब Aries के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे, लेकिन थोड़ी सी एक ज़िद, थोड़ी सी एक स्टबर्ननेस भी आपके पॉज में रहती हुई दिख रही है। और नीचे मैग्नीफायर का कार्ड कहता है शायद आप बहुत ज़्यादा चीज़ों को एनालाइज कर रहे हैं। होता है ना कभी-कभी छोटी-छोटी चीज़ों को भी हमारा माइंड बहुत बड़ा बना देता है और हमें वो छोटे-छोटे से इश्यूज, प्रॉब्लम्स भी बहुत बड़े लगने लगते हैं। और कहीं देखिए November स्टार्टिंग में आपकी ऐसी एनर्जी रह रही है कि भाई मुझे ना रिस्क नहीं लेना है, मैं बहुत सेफ और सिक्योर होके चलना चाहता हूँ। हो सकता है पीछे आपने रिस्क लिए, पीछे आपने चांसेस लिए इस Relationship के लिए और कहीं फिर आप थोड़े से परेशान हुए और अब आप कोई भी चांस, कोई भी रिस्क नहीं लेना चाह रहे हैं। आप बहुत ही सेफ सिक्योर होके आगे चीज़ों को बढ़ाना चाह रहे हैं और शायद आपको वो एक you know security, I don't know security is the right word, मतलब अंदर से ना आप उतना सेफ नहीं महसूस कर रहे हैं एक्शन इनिशिएटिव्स लेने में। लेकिन देखिए आपके मन में आपके Partner के लिए बहुत प्यार है, मोहब्बत है, क्योंकि यहाँ पर हार्ट का भी कार्ड है और कहीं इसी वजह से मिड November में आप अपनी तरफ से थोड़ा सा उनसे कनेक्ट कर सकते हैं, उनको मैसेजेस पे ज़्यादा बात करते हुए दिख रहे हैं या फिर अपना लव किसी भी तरीके से एक्सप्रेस कर सकते हैं। और हो सकता है कि जितना लव आप महसूस कर रहे हैं आप उतना नहीं एक्सप्रेस कर रहे हैं, उससे काफ़ी कम एक्सप्रेस कर रहे हैं।
बट जैसे कि हमने देखा कि आप स्टार्टिंग में थोड़ा सा you know एक किसी चीज़ की ज़िद पकड़ कर बैठे हुए थे, अपनी तरफ से इतने एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे थे और फिर से कहूँगी ओवर you know चीज़ों को एनालाइज कर रहे थे। आपको ऐसे लग रहा था कि भाई जो आपको दिख रहा है ना एक्चुअली में वो नहीं है। ये भी देखिए एक चीज़ हो सकती है because इस कार्ड में लिखा हुआ है take a closer look, things are not as they seem. तो ये भी कुछ Aries के लिए हो सकता है कि जब आप बहुत नज़दीक से इस Relationship को, अपने Partner को देखते हैं तो आपको लगता है कि भाई जो आप सोच रहे हैं ना वैसा नहीं है। अब देखिए यहाँ पे कुछ के लिए पॉजिटिव हो सकता है, अगर आप नेगेटिव सोच रहे हैं तो हो सकता है इतना नेगेटिव नहीं है, थोड़ा पॉजिटिव है, और अगर आप बहुत पॉजिटिव सोच रहे हैं तो हो सकता है कि इतना पॉजिटिव नहीं है, थोड़ा सा नेगेटिव है। और मिड नवंबर में फिर से मैं कहूँगी आप अपनी फीलिंग्स को, अपने लव को एक्सप्रेस करते हुए दिख रहे हैं, अपनी तरफ से थोड़ा सा कनेक्ट Partner से करना चाह रहे हैं, क्योंकि देखिए आपके Partner के कार्ड्स मेरे सामने हैं और कहीं मिड नवंबर में या नवंबर मंथ में ही आपके Partner उतना ज़्यादा पॉजिटिवली आपको रिस्पॉन्स नहीं करते हुए दिख रहे हैं। खासकर फिर से कहूँगी मिड नवंबर में रह सकता है। ये जनरल रीडिंग है तो बहुत स्पेसिफिकली मैं टाइम की बात नहीं करती हूँ, but yes you know November में कोई ऐसा पीरियड हो सकता है जहाँ पे आपके Partner बिल्कुल ही विड्रॉ कर रहे हैं Relationship से, बिल्कुल ही बैक सीट ले रहे हैं, एक अकेलापन चाह रहे हैं, या ये भी हो सकता है कि आपके Partner बहुत एक अकेलापन महसूस कर रहे हैं, लेकिन फिर भी मुझे नहीं दिख रहा है कि वो उस तरीके से रिस्पॉन्ड कर रहे हैं आपके मैसेजेस को या आपकी तरफ से जो भी नवंबर मंथ में किसी भी टाइम पे एक्शन इनिशिएटिव्स रहेंगे। एंड एंड नवंबर के लिए कार्ड्स के हिसाब से थ्री ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है कि आप अगेन you know pause ले रहे हैं और फ्यूचर के बारे में ज़्यादा सोचते हुए दिख रहे हैं। आपको जो भी करंट सिचुएशन है वो इतना कंसर्न नहीं कर रही है, वो इतना बॉदर नहीं कर रही है, लेकिन करंट सिचुएशन में जो भी हो रहा है उसकी वजह से या तो फ्यूचर पे क्या असर पड़ेगा, या फिर you know आपको ऐसे लग रहा है कि अभी जो भी हो रहा है कोई बात नहीं, फ्यूचर के बारे में सोचते हैं, लॉन्ग टर्म गोल्स बनाते हैं। तो इस तरीके की एनर्जीज रह रही हैं। नीचे बुके का कार्ड कहता है या तो आप अपने Partner को सरप्राइज करना चाह रहे हैं, या फिर Partner को कोई गिफ्ट देना चाह रहे हैं, या Partner के साथ कैसे चीज़ें बेहतर हों, कैसे you know ये Relationship बेहतर हो, इम्प्रूव हो, उस पर आप फोकस करते हुए दिख रहे हैं। और उसी से ही रिलेटेड कहीं आप लॉन्ग टर्म गोल्स बना रहे हैं, लॉन्ग टर्म प्लानिंग कर रहे हैं, या ये भी हो सकता है Aries आप किसी चीज़ का इंतज़ार कर रहे हैं। और अब देखते हैं कि आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो पहले से ही बता दूं, बहुत ग्रेट एनर्जीज नहीं रहती हुई दिख रही हैं। अब इसके बेसिस पे आप नवंबर मंथ को ना जज करें, क्योंकि नवंबर मंथ के लिए हमारे पास अलग से कार्ड्स हैं और वो कार्ड्स बताएंगे कि नवंबर मंथ कैसा रहेगा। बट यस, आपके Partner के लिए सबसे पहला कार्ड है द स्टार रिवर्स और ये कार्ड कहता है कि थोड़े से चीज़ों को लेकर ना उम्मीद होते हुए दिख रहे हैं, उम्मीद खोते हुए दिख रहे हैं, कहीं डायरेक्शनलेस फील कर रहे हैं, कहीं एक नेगेटिव फ्रेम ऑफ माइंड भी उनका चीज़ों को लेकर रहता हुआ दिख रहा है। उनको ऐसे लग सकता है कि कोई फ़ायदा नहीं होगा, आगे कुछ होना तो है नहीं, मतलब ये भी कुछ Aries के Partner के एक एनर्जीज रह सकती हैं। डीपर लेवल के लिए क्रॉस रोड का कार्ड कहता है कि you know वो उस मकाम पे खड़े हुए हैं जहाँ पर वो डिसीजन चॉइस लेना चाह रहे हैं, और क्योंकि उसके ऊपर स्टार रिवर्स का कार्ड है तो बहुत, फिर से कहूँगी, डायरेक्शनलेस फील कर रहे हैं, तो जो भी डिसीजन चॉइस वो ले रहे हैं वो उनका ठीक नहीं रहता हुआ दिख रहा है। क्योंकि देखिए ये कार्ड कहीं नेगेटिव फ्रेम ऑफ माइंड की भी बात करता है, और जब नेगेटिव एनर्जी में हम होते हैं तो कुछ भी हम पॉजिटिव नहीं क्रिएट कर सकते हैं, ना ही जो भी हम उस टाइम पे कर रहे हैं उसका आउटकम पॉजिटिव हो सकता है। तो फिर से कुछ चीज़ों को लेकर उम्मीद खोते हुए दिख रहे हैं, थोड़े से मायूस होते हुए दिख रहे हैं, उनको लग रहा है कि भाई कुछ तो होना नहीं है। मतलब अगेन मैं ये नहीं कह रही कि ऐसा वो चाह रहे हैं, बट यस इस एनर्जी में रह रहे हैं। और शायद इसीलिए देखिए द हर्मिट का कार्ड कहता है कि विड्रॉ कर रहे हैं, थोड़ा सा अकेलापन चाह रहे हैं या फिर अकेलापन महसूस कर रहे हैं, लेकिन फिर भी उस तरीके से एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं लेना चाह रहे हैं। जैसे एक मिसिंग सी फीलिंग हो, किसी चीज़ को ढूंढ रहे हैं, किसी चीज़ को खोज रहे हैं। और डीपर लेवल के लिए लेडी का कार्ड कहता है कि कोई लेडी इसके लिए रिस्पॉन्सिबल रह सकती हैं। अब देखिए अगर वो खुद ही you know female हैं तो उनके खुद के ही थॉट प्रोसेस हो सकते हैं, नहीं तो कोई you know उनकी लाइफ में हो सकती हैं लेडी, मदर हो सकती हैं, सिस्टर हो सकती हैं, उनकी मासी हो सकती हैं, या उनकी कोई फ्रेंड हो सकती हैं, या वर्क फ्रंट पे कुलीग हो सकती हैं। अगेन कोई भी लेडी हो सकती है, फीमेल हो सकती हैं जिनका इन्फ्लुएंस है, जिसकी वजह से कहीं वो इस एनर्जीज में हैं। एंड एंड नवंबर के लिए फाइव ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि अनफेयर एनर्जीज महसूस कर रहे हैं। अब देखिए यहाँ पर आपके Partner का अनफेयर महसूस करने के रीजंस भी अगेन Aries सबके लिए डिफर करेंगे। कुछ के लिए हो सकता है कि उनको ऐसा लग रहा है कि वो इस Relationship को उतना टाइम एनर्जी नहीं दे पा रहे, या फिर वो इतना फेयर नहीं इस Relationship के लिए रह पा रहे, और ये चीज़ उन्हें बॉदर कर रही है। कुछ Aries के Partner के लिए हो सकता है Aries उन्हें लग रहा है कि आप इतने फेयर नहीं हैं, आप you know थोड़ा सा जो भी आपका बिहेवियर है, जिस भी तरीके से आप चीज़ों को डील कर रहे हैं वो इतना जस्टिफाइड नहीं है। कुछ के लिए हो सकता है सर्कमस्टांसेस फेवरेबल नहीं है, अनफेयर है, मतलब किसी भी तरीके की मैनिपुलेशन है, किसी भी तरीके की पॉलिटिक्स है, ऐसी ऐसा वो समझ रहे हैं, ऐसा उन्हें लग रहा है। मैं ये नहीं कह रही कि ऐसा हो रहा है, बट येस ऐसा वो महसूस करते हुए दिख रहे हैं। और डीपर लेवल के लिए बियर का कार्ड कहता है कि ओवर प्रोटेक्टिव हो रहे हैं, ओवर you know चीज़ों को चीज़ों को ठीक करना चाह रहे हैं, या फिर मैं कहूँगी कि आपको प्रोटेक्ट करना चाह रहे हैं और थोड़े से इन द प्रोसेस एग्रेसिव हो रहे हैं, कंट्रोलिंग और डोमिनेटिंग भी हो रहे हैं। कुछ Aries और उनके Partner के लिए ये भी हो सकता है कि आप दोनों ही बहुत स्ट्रांग एंटिटीज़ हैं और आप दोनों ही you know एक दूसरे को किसी लेवल पे कंट्रोल करते हैं या फिर अपनी बात पे अड़े रहते हैं, तो इस तरीके की भी एक पावर स्ट्रगल वो आपके साथ महसूस कर रहे हैं। अब देखते हैं Aries के नवंबर में क्या हो रहा है। तो देखिए सरफेस लेवल के लिए नवंबर मंथ में हो सकता है कोई एक्टिविटी हो रही है, एक्टिविटी बनाए से मतलब बातचीत हो रही है, आप दोनों में से कोई एक एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं। हालांकि मैंने देखा बहुत क्लियरली Aries कि आप उतने एक्शन इनिशिएटिव्स अपनी तरफ से नहीं लेना चाह रहे हैं या फिर नहीं ले रहे हैं, बट येस फिर भी कहीं बातचीत हो रही है, कनेक्टिविटी रहती हुई दिख रही है। और हो सकता है कि Aries आप सेफ तो चलना चाह रहे हैं, लेकिन आपको ऐसा लग रहा है कि भाई अगर मुझे श्योरिटी मिले तो मैं रिस्क भी लेने को तैयार हूँ। तो किंग ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड रिस्क लेने की बात करता है, बहुत करेजियसली, बहुत बोल्डली चीज़ों को डील करने की बात करता है। तो इस Relationship में ये भी एक एनर्जीज हो सकती हैं कि आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक को लग रहा है कि भाई थोड़ा सा सेफ you know अगर फील करें या फिर सिक्योरिटी हो, स्टेबिलिटी हो, तो फिर रिस्क भी ले सकते हैं। डीपर लेवल के लिए बुक का कार्ड कहता है कि थोड़ी सी एक सीक्रेसी रहती हुई दिख रही है, यानी कि या तो कोई चीज़ Aries आप उनसे छुपा रहे हैं या फिर वो आपसे छुपा रहे हैं, उतनी एक ट्रांसपेरेंसी नहीं रहती हुई दिख रही है। और देखिए इसका मतलब ये नहीं है कि भाई कुछ गलत ही हो रहा है। कई बारी हमें लगता है सामने वाला परेशान हो जाएगा, हमारे Partner हर्ट ना हो जाएं, तो बहुत ही एक पॉजिटिव इंटेंशन की वजह से भी हम एक ट्रांसपेरेंसी नहीं रखते हैं या फिर चीज़ें नहीं उनके साथ शेयर करते हैं। तो कुछ के लिए पॉजिटिव हो सकता है, कुछ के लिए नेगेटिव हो सकता है, बट यस किसी तरीके की एक सीक्रेसी भी रहती हुई दिख रही है। अब देखिए भले ही सीक्रेसी पॉजिटिव हो, लेकिन कहीं सीक्रेसी ना एक मिसट्रस्ट क्रिएट करती है। आपका इंटेंशन, उनका इंटेंशन पॉजिटिव हो, फिर भी अगर सामने वाला खुल के चीज़ें ना बता रहा हो तो हमारे मन में एक डाउट आना शुरू हो जाता है। हमारे मन में नेगेटिव थॉट्स पहले आते हैं तो हम थोड़ा सा अगेन मैं कहूँगी डाउट करने लगते हैं। और इसी वजह से या फिर अदरवाइज़ भी द मून का कार्ड कहता है फियर, इनसिक्योरिटी, कंफ्यूजन, ये मिड नवंबर में रह सकता है। और डीपर लेवल के लिए लेटर का कार्ड कहता है या तो मिसकम्युनिकेशन हो रहा है या फिर जिस भी तरीके से आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक कम्युनिकेट कर रहे हैं वो तरीका सही नहीं है, वो तरीका गलत है, जिसकी वजह से एक बहुत ही मिसकम्युनिकेशन और उसकी वजह से मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट हो रही है, जिसकी वजह से एक फियर, इनसिक्योरिटी मिड नवंबर में रह रहा है। लेकिन एंड नवंबर में बर्ड्स का कार्ड कहता है कि आप दोनों एक दूसरे से बात करेंगे। हो सकता है कि आपकी काफ़ी एक लंबी चौड़ी कॉन्वर्सेशन हो, हो सकता है कोई बीच में इंटरवीन भी करे और कहीं इसी वजह से चीज़ों का कंट्रोल लेके इस Relationship में आगे बढ़ते हुए दिख रहे हैं। ये भी हो सकता है कि आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक या तो ट्रैवल करना चाह रहे हैं या फिर ट्रैवल कर रहे हैं और थोड़ा सा आप लोगों को लेकर गॉसिप भी रह सकती है। तो ये था Aries आप लोगों के लिए नवंबर 2024 की Love Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।